दोस्तों क्या आप पब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग यानि PSU में जौब पाना चाहते हैं अगर हां तो यह बुल दो आपके लिए हैं लगातार बगेर इसकी प्यूप है अगर आपको पूरा देखना है अगर आपको अच्छी तरीके से समझना है दोस्तों नमस्कार आदव सश्यकाल मैं हुदी पान सुभाज की और आपको हर्दिक श्वागत करता हूँ अपने दोस्तों PSU की बात करें पब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग की तो PSU राज्य वा केंद सरकार के अधिन हो सकते हैं पब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग में 50% सेर सरकारी का होता है चाहे वह सेर राज्य सरकार का हो अथवा भारत सरकार का हो यह कह सकते हैं कि यह अर्ण सरकारी के तोर्पे हम जानते हैं PSU वैसे तो तीन प्रकार के होते हैं महारतन, मेनिरतन वा नवरतन सभी में अगर आप जॉब पाना चाहते हैं तो काम करने का इसमें लाब क्या होता है समान है जॉब आपको कौन-कौन सी लगती है वो भी समान है सेलेक्षन प्रोसेस आपका इसमें समान है और सेलरी इसकी लगभग समान ही होती है चाहे वह महा रत्न कि हो अथवा मिनी रत्न कि हो अथवा वह नव रत्न कि हो बात करते हैं काम करने का इसमें लाब क्या है अंकिर हम PSV में ही जौब क्यों करें हमारे पास बहुत बहुत सारी विखल्ब थ्रेजबंद क्रशिफ हैं olan Public时 सेक्टर यानि अर्डर सरकारी तो हम सरकारी में ही क्यों जाब ने करें अथवा प्राइबत में जाब क्यों ने को पब्लिक सेक्टर में जाब करने का मुझे लाब क्या होगा अब लिक सेक्टर में आप अगर जाब करते हैं तो सतरकारी जिस प्रकार आप सरकारी छेतर में जा सेक्टर अंडर्टेक्ट में जाब भरने का फाइदा होता है इसमें आपकी जाब की शिवर्टी रहती है का प्रकार होता है वह भी सीमित होता है तारे भी आपका पब्लिक सरकारी जैसा होता है और जाब की सुरच्छा सरकारी जाब जैसी रहती है आप बात करते हैं इनमें ज जॉप कौन လहक से निकलती है है कि वर्षय में बहुत सा जॉप डिखलती है जो मोक्रताय होती है वो डोषब्रकार की जॉप निकलती है technical और non-technical तेक्टर से motion fully completed होते हैं अथिवार आ इसलिए जॉट दे रहा हूँ कि हमार लियुबब्लिय जो आइटिय कर रहे हैं। तो में उन लोगों को जन करने चाहता हूँ कि अगार पी यह स्कूर अजी के बार्amos आप आराम से जाब पा सकते हैं, चाहे वो सेल हो, भेल हो, गेल हो, ओएनजीसी हो, या फिर औरनेस फ्रिक्तिय की जो साथ साखाएं बनाई गई हैं, जो पब्लिक सेक्टर के अंतरगर आती हैं, उनमें हो, जैसे की AWIEL हो, MIL हो, ABNL हो, आधी-ाधी जो की बनाई गई हैं, उनमें भी जाब करने का, जाब पाने का क्राइडरिया समान ही है, और जाब समान ही है, अधी-ाधी की बात करने, तो open competition exam होता है, उस exam को fight करने के बाद में, जो बेकंसी होती हैं, एक तिहाई ज्यादा लड़कों को बुला जाता है, वो ही practical के लिए, practical आप समझते होंगे, क्या होता है, skill test, जैसे कि आप जिस trade से ITI किया है, जिस trade से आपके ITI कम्प्रीट किया है, उसका आपको test देना पड़ता है, मल यह आपके terminal test से ITI किया है, तो आपको let machine का कोई practical दिये जाएगा, कि क्या आखिर आप उस कारे को कर सकती है, अधवा नहीं, या कि electrician का है, तो electrician समंदिर आपको technical करवा के दीखा जाता है, कि skill की जानकारी है, अधवा नहीं है, ठीक है, तो उस skill test को pass करने के बाद में, आपका selection हो जाता है, और उसमें जो फार्मेल्टी होती है, जैसे कि medical हो गया, verification हो गया, इन सभी फार्मेल्टी को पूरा करने के बाद आप आप आराम से job पा सकते हैं, selling की बात करें, तो ITI करने के बाद अगर आप PSU सेक्टर में जाएंगे तो लगबग 30,000 से 35,000 से आपकी starting हो सकती है, यह मान सकते हैं कि सरकारी से ज़्यादा आपकी selling में मिलती है, तो यह public sector undertaking, खास करके उन बिरोजगारों के लिए बहुत ही अच्छा सुनरा आवसर होता है जो लोग बिरोजगार हैं, तो कैसा लगा वीडियो, अगर आपको किशी प्रकार की जानकारी चाहिए, अगर आपको यह लग रहा है कि कोई जानकारी या कोई टॉपिक हम से छूट गया है, तो आप कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर पहुँचाईएगा, मैं फूरी कोसि